IPL 2022 में Chinese Super Kings अपने खिताब को बचाने के इरादे से एक बार फिर से मेधान पर उतरेगी महंदर सिंग धोनी की अगवाई में इस टीम ने साल 2021 में KKR को मात देते हुए चोता खिताब अपने नाम किया था अभी तक केवल एक ही बार ऐसा हुआ है जब CSK अपने खिताब डिफेंट करने में काम्याब रही है साल 2010 में टीम ने अपना पहला खिताब जीतने के बाद 2011 में लगातार दूसरी बार खिताब जीता था इसके बाद ये टीम साल 2016 में चैंपियन बनी मगर बेंड लगने की वज़स से ये टीम अपने खिताब का बचाव नहीं कर पाई चैनली सूपर किंग के हरफर मोला खिलाडी ड्वैन ब्राव का मानना है कि खिताब जीतना तो आसान है मगर उसे डिफेंट करना काफी कठिन है दरसल टाइमस ओफ इंडिया को दिये हुए एक इंट्रिव में ब्राव ने कहा था कि हम हमेशा अपना सब कुछ मैदान में देने की कौसिस करते हैं जब भी हम ट्रोफि जीतते हैं हम इसे डिफेंट करने की कौसिस करते हैं आईपिल दुनिया का सबसे कठिन T20 टूर्नामेंट है और अपने खिताब को डिफेंट करना हमेशा एक चुनोती होती है इसे जीतना आसान है लेकिन इसका बचाव करना काफी मुश्किल है मुझे लगता है कि हमारे पास बिल्कुल सही टीम है हमारे पास फिर से एक अच्छा बैलेंस है हमारे पास अच्छे और अनुभवी खिलाडी है इसलिए हम खिताब को बचाने के लिए सब कुछ करेंगे लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा बचाओ करना हमेसा कथिन काम होता है हम इसे अपना सेर्वस फ्रेश देंगे दोस्तों दुनिया बर की T20 लीग को खेलने वाले ब्राओं ने अपने सफल करियर का स्रेय पूर्य कप्तान मेहंदर सिंग दोनि को ही दिया है T20 क्रिकेट में 571 विकेट लेने वाले इस गेंदबाज ने दोनि के साथ अपने रिस्ते के बारे में कहा कि हमारा रिस्ता काफे सॉलिड है ये एक ऐसा बंदन है जिसे हमने वर्सों में विक्सित किया है और हर साल ये और भी जड़ा मजबूत होता जा रहा है दोनि एक ऐसे इंसान है जिसके लिए मैं ये कह सकता हूँ कि एक खिलारी के रूप में, एक कैप्टन के रूप में और एक साधारान व्यक्ति के रूप में मेरी ये करियर पर बड़ा परवाव डाला है